नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका करंट अफेयर इश्यूज़ के एनालिसिस में। हम इश्यूज डिस्कस कर रहे हैं। एनालिसिस की घटनाएँ बहुत ज़्यादा नहीं हैं। कल का भी और आज का भी हम लोगों ने मिला लिया है, इसलिए आज हम दोनों को मिलाकर डिस्कस कर रहे हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक। तो आपके परीक्षा की दृष्टि से चाहे मेंस हो चाहे प्री, दोनों में ही बहुत काम काम का है। कन्वेंशनल भी है और थोड़ा करंट का भी है, तो इसलिए दोनों के मिक्सचर है इसमें। घटना तो बहुत छोटी सी है लेकिन बहुत बड़ी भी है। वैसे तो ये दिवस के रूप में याद किया जाता है, इसका नाम है नेशनल टेक्नोलॉजी डे, यानी राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस 11 मई को मनाया जाता है। कंटेस्ट तो सिर्फ इसका यही है, इसी से इस टॉपिक की शुरुआत होती है। इस राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस को 11 मई को मनाने का कारण यह है क्योंकि पोखरण में जब भारत ने दोबारा परमाणु परीक्षण किया था तो वो 11 मई को स्टार्ट हुआ था। दो दिन परीक्षण हुए थे, एक 11 मई को, दूसरा 13 मई को, कुल पाँच परीक्षण हुए थे। तो उसी को याद करने के लिए फिर से ये national technology day technology development board के द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है। 1999 से इसे लगातार मनाया जा रहा है। तो पहले हम लोग इस न्यू, अब बस ये तो था छोटी सी घटना, अब इसके पीछे की हिस्ट्री काफ़ी लंबी है, उस पर हम चर्चा करते हैं। जब से एटम की खोज हुई तभी से वो एक सबके लिए एक रहस्य का विषय था। रदरफोर्ड ने उसका मॉडल दिया, बाद के वैज्ञानिकों ने फिर जैसे नील्स बोर का मॉडल आया, कई वैज्ञानिकों ने उसे समझाने और समझने का प्रयास किया, लेकिन उससे वास्तविक रूप में काम लेना शुरू किया था जर्मनी के एक रसायन वैज्ञानिक थे जिनका नाम था ओटो हॉन। उनके एक साथी थे स्ट्रॉसमैन। ओटो हॉन और स्ट्रॉसमैन ने न्यूक्लियर फिजन की संकल्पना क्रिएट कर ली और इन दोनों को न्यूक्लियर फिजिक्स का फादर कहा जाता है। Otto Hahn and Strassmann, S T R A double S M A N, इन दोनों को, ओटो हॉन और स्ट्रासमैन को। और इन्होंने ही नाभिकीय विखंडन यानी न्यूक्लियर फिजन, दो शब्द हैं, आप एकदम क्लियर कट यहीं जान लीजिए। फिजन और फ्यूजन में कंफ्यूज मत हो जाइएगा, अपने फेस मत उड़ाइएगा। फिजन का मतलब है फिस हो जाना किसी चीज़ का, यानी टूट जाना, फिजन यानी विखंडन। फ्यूजन का मतलब है एक दूसरे का आपस में मिल जाना यानी संलयन। तो फिजन माने विखंडन और फ्यूजन माने संलयन, ठीक। तो इस परमाणु विखंडन यानी फिजन की संकल्पना, न्यूक्लियर फिजन की संकल्पना ओटो हान और स्ट्रासमैन के द्वारा दी गई। और ओटो हान को, स्पेशली ओटो हान को, स्ट्रासमैन को छोड़ दें तो स्पेशली ओटो हान को फादर ऑफ न्यूक्लियर केमिस्ट्री कहा जाता है। इन्होंने तो न्यूक्लियर फिजन की संकल्पना दे दी। फिजन, मैं फिजन की बात कर रहा हूँ, विखंडन की। इन्होंने नाभिकीय विखंडन की संकल्पना दे दी। लेकिन बाद में क्या हुआ, बाद में अमेरिका के एक व्यक्ति थे जिनका नाम था रॉबर्ट ओपेनहीमर, और उस समय द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था। रॉबर्ट ओपेनहीमर, हाइमर भी बोलते हैं कहीं कहीं, तो रॉबर्ट ओपेनहीमर या हाइमर। इस रॉबर्ट ओपेनहीमर ने न्यूक्लियर फिजन की थ्योरी जो ओटो हान ने दी थी, उस थ्योरी के बेस पर ही एटम बॉम्ब विकसित कर लिया।
यानी जो एटम बॉम्ब है वो न्यूक्लियर फिजन यानी नाभिकीय विखंडन की संकल्पना पर काम करता है एटम बॉम्ब। और जब इसने कर लिया था तो उस परीक्षण जापान पर गिराने से पहले इसका परीक्षण हो चुका था। बाद में क्या हुआ था, बाद में जब अमेरिका जब द्वितीय विश्व युद्ध में कूद गया, क्योंकि उसके पर्ल हार्बर पर जापान ने अटैक कर दिया था 1941 में, इसलिए उसे भी युद्ध में उलझना पड़ा ज़बरदस्ती। हालाँकि अमेरिका उस युद्ध में उलझने का मूड में नहीं था, लेकिन फिर भी जापान की हरकतों ने उसे शामिल कर लिया। तो उसने फिर बाद में क्या किया, लिटिल बॉय और फैटमैन नाम के तो बम गिरा दिए। तो लिटिल बॉय 6 अगस्त हिरोशिमा पर और 9 अगस्त 1945 को नागासाकी पर, ठीक है। जो 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा बम बम गिराया था उसका नाम था लिटिल बॉय, और जो 9 अगस्त 1945 को जो बम गिराया था नागासाकी पर, जापान का दूसरे शहर पर, उसका नाम था फैटमैन। इन दो बम गिराने के बाद पूरे विश्व में नाभिकीय विखंडन और नाभिक की शक्ति का वास्तव में पता लग पाया। तो हमारे देश में भी आज़ादी के समय पर सब लोग सोच रहे थे कि हम भी न्यूक्लियर वेपन डेवलप करें, तो सबने एकदम पल्ला झाड़ दिया, नहीं नहीं नहीं, भारत बहुत शांतिपूर्ण देश है और हमको इन सब चक्करों में नहीं पड़ना चाहिए। गांधी से पूछा गया तो गांधी ने कहा कि it is totally morally unacceptable, ये तो अनैतिक रूप से स्वीकार्य है, सॉरी ये तो नैतिक रूप से अस्वीकार्य है। Why are you approaching for them, आप उनके बल्ली बात क्यों कर रहे हो। जवाहरलाल नेहरू की भी इस पर कोई स्पष्ट रणनीति नहीं थी, लेकिन बाद में फिर भी इसको एक क्लू छोड़ दिया गया ओपनली, उस पर कोई नीति नहीं डेवलप की गई उस समय। लेकिन जब 1962 में जब चाइना ने बार कर दिया, इंडिया इंडिया को युद्ध में घसीट लिया 1962 में, चाइना इंडिया कन्फ्लिक्ट हुआ था, तो उस समय फिर इंडिया की नेशनल सिक्योरिटी पर लेजिटिमेट थ्रेट पैदा हो गया। लेजिटिमेट का मतलब है कि जहाँ वास्तव में ये खतरा पैदा हो गया, यानी विधिक खतरा एक तरीके से पैदा हो गया। लेजिटिमेट मतलब वास्तव में वास्तविक खतरा पैदा हो गया, क्योंकि उन्नीस सौ बासठ के समय में भारत चीन को कोई कड़ा जवाब नहीं दे पाया था। हालाँकि उसे कन्फ्लिक्ट समझा जाता है, उसे युद्ध नहीं समझा जाता है, क्योंकि चीन ने ही वो एक तरफा लाद भारत पर अटैक किया था, फिर उसने अपने आप बंद कर दिया। हालाँकि उसमें भारत को कुछ नुकसान उठाना पड़ा, किरकिरी भी हुई। तो उन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए, और 1971 में क्या हुआ था, एक तो उन्नीस सौ बासठ का बाहर हो गया चीन से, 1971 में बांग्लादेश लिबरेशन बाहर हुआ था। जो आज बांग्लादेश है वो पहले पूर्वी पाकिस्तान था, पूर्वी पाकिस्तान को आज़ाद कराया था। तो जब उस समय वो पूर्वी पाकिस्तान था तो पश्चिमी पाकिस्तान ने क्या किया था, अमेरिका से जहाजी बेड़े बुला लिए थे। इंडिया को रूस के साथ मैत्री संधि करनी पड़ी, फ्रेंडशिप ट्रीटी करनी पड़ी उन्नीस सौ इकहत्तर में। तो फिर इंडिया ने सोचा कि हमको खुद ही इतना डेवलप हो जाना चाहिए, इसलिए 18 मई 1974, 18 मई 1974 में इंडिया ने अपना पहला परमाणु परीक्षण किया। राजस्थान के जैसलमेर ज़िले में एक इंडियन आर्मी की साइट है जिसका नाम है पोखरण, और इसे पोखरण फर्स्ट भी कहा जा, कहा जाता है। 18 मई को पोखरण में एक न्यूक्लियर टेस्ट किया। भारत के वो एटम बॉम्ब थे, क्योंकि फिजन थ्योरी पर काम करते हैं, यानी विखंडन के सिद्धांत पर काम करने वाले बॉम्ब थे। इस 18 मई को जब परीक्षण हुआ तो भारत पी फाइव कंट्रीज़ के अलावा पहला ऐसा देश था जिसने न्यूक्लियर बॉम्ब को परीक्षण किया था। पी फाइव में, पी फाइव में कौन कौन से कंट्री आते हैं? पी फाइव में उनको पावर फाइव बोलते हैं। पी फाइव का फुल फॉर्म है पावर फाइव। पी फाइव में वो कंट्री आते हैं जो यूएनएससी में, यानी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में पाँच परमानेंट मेंबर हैं, जैसे कि UK, USA, UK, USA, France, China और फ्रांस, चाइना और रसिया। ये पाँच देश हैं। कौन कौन? UK, USA, France, China, Russia. इनको पावर फाइव कहते हैं। इन्हीं के यही पहले न्यूक्लियर वेपन स्टेट थे, यानी इन्हीं के पास नाभिकीय हथियार थे। इन पाँच के बाद इंडिया पहला ऐसा कंट्री था जिसने न्यूक्लियर टेस्ट किया था, न्यूक्लियर बम टेस्ट किया था। चलो 18 मई उन्नीस सौ चौहत्तर को हमने एक कर लिया था। अब इससे क्या हुआ पता है? इससे हुआ ये कि पूरी दुनिया इंडिया की तरफ बहुत गहरी गहरी आँखों से आँखें गड़ा गड़ा के देखने लगी। बोला पता नहीं इंडिया क्या करेगा। इंडिया के ऊपर बहुत सारे बैन भी लगाए गए थे और इसीलिए इंडिया की, इंडिया ने जब एक तरीके से जब न्यूक्लियर टेस्ट किया तो लोगों को लगा कि अब तो पूरे विश्व में खतरा होने जा रहा है। तो इसीलिए जो विकसित देश हैं, जिसे आज हम न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप कहते हैं, उस न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप की स्थापना कर दी थी 1975 में। परमाणु आपूर्तिकर्ता समूह, न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप एनएसजी, इसी में इसकी स्थापना की थी क्योंकि भारत ने उन्नीस सौ चौहत्तर में क्या कर लिया था, परमाणु परीक्षण कर लिया था और इनको डर लग गया, इसलिए इनको इन्होंने बड़े बड़े देशों ने फिर न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप बना दिया। अब फिर एक, चलो यहाँ तक तो ठीक था, एक परमाणु परीक्षण करके छोड़ भी देता। अब बगल में अपना एक बच्चा रहता है जिसका नाम है पाकिस्तान। उसने 1980 में क्या किया, उसने 1980 में वहाँ से खबर आई कि वो परीक्षण तैयार कर रहा है। हालाँकि उसके परीक्षण बाद में हुए, वो अलग बात है, लेकिन वहाँ से खबर आने लगी। तब तो फिर इंडिया को और आँखें चढ़ गईं। फिर इंडिया ने क्या किया, इंडिया ने ठीक 24 साल बाद, यानी पहला परीक्षण किया था उसके 24 साल बाद, उसके 24 साल बाद यानी उन्नीस सौ अट्ठानवे में, पहला हुआ था उन्नीस सौ चौहत्तर में, फिर उन्नीस सौ अट्ठानवे में। उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ था 18 मई को, जबकि उन्नीस सौ अट्ठानवे में हुआ था 11 मई और 13 मई को। और इसी 11 मई को नेशनल टेक्नोलॉजी डे 1999 से मनाया जा रहा है, उन्नीस सौ निन्यानवे से मनाया जा रहा है। तो इस समय फिर भारत को परमाणु परीक्षण करना पड़ा। और जब दूसरा परमाणु परीक्षण जब भारत ने किया, तब फिर अटल बिहारी वाजपेयी ने उस समय प्रधानमंत्री, दूसरे दूसरे वाले के समय जब दूसरा परीक्षण हुआ था उस समय प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी थे। तो तब भारत, तब उन्होंने भारत को ऑफिशियली डिक्लेयर किया कि India is now a nuclear weapon state, यानी एन डब्ल्यू एस है फिलहाल इंडिया, यानी न्यूक्लियर वेपन स्टेट है।
यानी इंडिया ऑफिशियली ये स्वीकार करता है कि yes we have nuclear weapons, हाँ हमारे पास नाभिकीय हथियार हैं, ठीक है। और पूरे विश्व में अभी, पूरे विश्व में अभी कुल आठ देश ऐसे हैं जिनके पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं। एक तो पी फाइव यानी पावर फाइव के पास है, यानी UK, US, China, France, Russia, France, Russia, और उसके बाद तीन और हैं। तीन कौन कौन से हैं? एक है इंडिया, एक है पाकिस्तान और एक है इजराइल, ठीक है। तो इंडिया, पाकिस्तान, इजराइल, ये और हैं न्यूक्लियर स्टेट जिन्होंने अपने आप को न्यूक्लियर वेपन स्टेट घोषित करके रखा है। बाकी कुछ देशों के पास होंगे तो वो अलग बात है, लेकिन उन्होंने ऑफिशियली अपने आप को डिक्लेयर नहीं किया। जैसे ईरान पर ईरान पर वो आरोप लगाते हैं कि ईरान के पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं, तो लेकिन ईरान ने नहीं कहा ना, ईरान ने ऑफिशियली नहीं कहा कि हाँ हमारे पास नाभिकीय हथियार हैं। तो चोरी छुपे भले ही सब देशों के पास हो तो अलग बात है, लेकिन ऑफिशियली आधिकारिक रूप से डिक्लेयर सिर्फ आठ स्टेट के पास, आठ, आठ देशों के पास है, जिनमें से पांच तो पी फाइव के पास हैं और एक इंडिया है, पाकिस्तान है, चाइना है। और जब इंडिया ने ऑफिशियली 1998 में जब अटल बिहारी वाजपेयी ने ऑफिशियली इंडिया को डिक्लेयर किया था न्यूक्लियर वेपन स्टेट के रूप में, तब इंडिया छठवां कंट्री बना था। यानी इंडिया से, इंडिया के बाद में पाकिस्तान न्यूक्लियर वेपन स्टेट बना है और इजराइल भी बाद में बना है, ठीक है। वर्तमान में officially declared nuclear weapon state जो हैं वो सिर्फ आठ ही हैं। क्लियर? चलिए अब हम बात करते हैं आगे और कुछ मुद्दों की कि कैसे कहाँ क्या होता है। हम थोड़ा सा और थोड़ा डिटेल में चलते हैं। इस ये जो 11 मई हमने देखा कि 11 मई को उन्नीस सौ अठानवे में पहला परमाणु परीक्षण किया, मतलब दूसरा परमाणु परीक्षण किया गया था पोखरण में। इस 11 मई को इसलिए नेशनल टेक्नोलॉजी मनाया जाता है। लेकिन 11 मई को और भी कुछ हुआ था भारत में। क्या हुआ था? हुआ ये था कि एक इंडिजिनस यानी first indigenous, first indigenous aircraft, मतलब पहला स्वदेशी एयरक्राफ्ट जिसका नाम है हंस थ्री, वो बेंगलुरु में पहली बार उसकी फ्लाइट उड़ाई गई थी। दूसरी बात यह है कि इंडिया की एक त्रिशूल मिसाइल है, इसका भी सक्सेसफुल, सक्सेसफुल इसकी टेस्ट फायरिंग हुई थी, सक्सेसफुल इसका परीक्षण हुआ था। तो दो घटनाएं और हुई थी, लेकिन मनाया इसलिए जाता है क्योंकि उस दिन परमाणु परीक्षण हुआ था और इंडिया को न्यूक्लियर वेपन स्टेट घोषित कर दिया था। अब हमने कहा था, कथा तो सारी पढ़ ली, अब ये लाइन वाइज है तो हम लोग ये भी देख लेते हैं थोड़ा। Nuclear test by India, nuclear test India ने दो कराए हैं, एक को कहते हैं पोखरण वन, और इस पोखरण वन में जो परमाणु परीक्षण हुआ था उसका कोड नेम रखा गया था स्माइलिंग बुद्धा। तो यानी पोखरण वन परीक्षण, न्यूक्लियर परीक्षण को भारत के को स्माइलिंग बुद्धा भी कहते हैं। कब हुआ था? 18 मई को। उस समय प्रधानमंत्री कौन थी? इंदिरा गांधी। और इंदिरा गांधी ने इसे पीसफुल न्यूक्लियर एक्सप्लोजन कहा था, यानी शांतिपूर्ण नाभिकीय विखंडन कहा था। ठीक, फिर दूसरा परमाणु परीक्षण हुआ जिसे पोखरण टू कहते हैं, या इसका दूसरा नाम ऑपरेशन शक्ति है। इस ऑपरेशन शक्ति को एक, इसमें दो दिन परीक्षण हुए थे। पोखरण वन में सिर्फ एक दिन हुआ था अठारह मई को, जबकि पोखरण टू जब हुआ था, ऑपरेशन शक्ति उसका कोड नेम था, तब इसमें दो हुए थे, ग्यारह मई को और तेरह मई को। ग्यारह मई को तीन टेस्ट किए गए थे, तीन टेस्ट किए थे। कौन कौन से? जिनमें से एक तो फ्यूजन का था। देखो इंडिया ने पहली बार फ्यूजन वाला बम, फ्यूजन बम जो होता है वो हाइड्रोजन बम होता है, यानी जो नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर काम करती है वो बम हाइड्रोजन बम होती है, ठीक है। और इंडिया ने पहले पोखरण वन में किया था, वो फिजन वाले सिद्धांत पर किया था, यानी विखंडन वाले पे, यानी वो परमाणु बम थी। देखो एक बात ध्यान रखें, न्यूक्लियर बम दो टाइप की होती हैं। कितने टाइप की? दो टाइप की होती है न्यूक्लियर बम। एक को बोलते हैं हम लोग एटम बम, और एक आइटम बम नहीं बोल देना ना, एक को बोलते हैं एटम बम, दूसरे को बोलते हैं हाइड्रोजन बम। एटम बम होता है वो विखंडन के सिद्धांत पर काम करता है, फिजन थ्योरी पर, जबकि जो हाइड्रोजन बम होता है ये फ्यूजन थ्योरी पर यानी संलयन सिद्धांत पर काम करता है। एटम बम की खोज रॉबर्ट ओपेनहीमर ने की थी, जबकि हाइड्रोजन बम की खोज ये भी अमेरिका के ही व्यक्ति, इसका नाम था एडवर्ड टेलर, उसने की थी, ठीक है। इतनी सी बात समझ में आई। तो इंडिया ने जो परीक्षण किया था वो एटम बम का किया था पोखरण वन में, लेकिन जब पोखरण टू किया गया तो पोखरण टू में पहला परीक्षण ही इंडिया ने हाइड्रोजन बम का कर रखा है। यानी इंडिया के पास ऐसा नहीं है सिर्फ एटम बम है, इंडिया के पास हाइड्रोजन बम भी हैं, और हाइड्रोजन बम एटम बम की तुलना में ज़्यादा विनाशकारी होता है। तो जब दूसरा पोखरण परीक्षण हुआ था तो कुल पाँच बम टेस्ट किए गए थे, पाँच। पाँच में से जो पहला था वो पहला ही फ्यूजन वाला था, यानी हाइड्रोजन बम का था, ठीक है। बाकी चार बम जो थे वो एटम बम थे जो फिजन पर काम करते हैं। ग्यारह मई के दिन तीन परीक्षण हुए, जिनमें से एक फ्यूजन का था, दो फिजन के थे। फिर तेरह मई को कराए तो बाकी के दो तेरह मई को करा लिए, ठीक है। और इसी के साथ इंडिया को nuclear weapon states officially declare कर दिया, ठीक है। अब क्या है, इसको किसने आ, किया था? तो दो लोग थे इस पोखरण परीक्षण टू में, जो उन, जो उन्नीस सौ अठानवे में हुआ था, उस समय दो लोगों ने कमान संभाली हुई थी। एक तो थे ए पी जे अब्दुल कलाम जी, अपने फॉर्मर प्रेसिडेंट और भारत के मिसाइल वैज्ञानिक। दूसरे थे आर चिदम्बरम। पी चिदम्बरम मत लगा लेना, उसे मैथ के अलावा कुछ नहीं आता, इकोनॉमी के अलावा। ये है आर चिदम्बरम। तो इन दो व्यक्तियों ने टोटल प्रोजेक्ट को हेड किया था, कमान संभाली थी सेकंड परीक्षण की, और उस समय प्रधानमंत्री कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी, ठीक है। चलिए अब ये कुछ फैक्ट लिखे हुए हैं, ये वही फैक्ट हैं जो हमने आपको बताए हैं। इंडिया छठवां कंट्री बन गया उन्नीस सौ अठानवे में न्यूक्लियर वेपन ग्रुप को ज्वाइन करने वाला। और इंडिया के एक बात एक बात और थी, बात क्या थी कि उन्नीस सौ चौहत्तर का परीक्षण ऐसा था जो इंडिया बताने से डर रहा था। इंडिया नहीं चाहता था कि उन्नीस सौ चौहत्तर के परीक्षण को बताया जाए, क्योंकि इंडिया तब उतना पावरफुल नहीं था, तो क्या पता बड़े बड़े देश इतने आर्थिक प्रतिबंध लगा दें कि देश उठ ही ना पाए, इकोनॉमी डूब जाए। इकोनॉमी डूब जाएगी तो आज पता है आज कोरोना फैल रहा है, सब लोग इकोनॉमी इकोनॉमी चिल्ला रहे हैं, तो आप लोग समझ सकते हो कि इकोनॉमी का कितना इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस होता है, ठीक है। तो इसलिए इंडिया ने उन्नीस सौ चौहत्तर के परीक्षण को तो दूसरों लोगों से थोड़ी सी आ, क्या बोलते हैं, आलोचनाएँ झेल ली, कुछ कहा नहीं। लेकिन 1998 में ऐसा नहीं किया इंडिया ने। इंडिया ने एक्टिवली इनको डेवलप किया, सबको दिखा दिया कि हाँ हमारे पास है। 1974 में भी इंडिया के पास एटम बॉम्ब थी, न्यूक्लियर वेपन तब भी था, लेकिन इंडिया ने अपने आप को डिक्लेयर नहीं किया था। लेकिन 1998 में इंडिया ने अपने आप को डिक्लेयर कर दिया, अब तुमको जो करना है सो कर लेना हमारा, ठीक है, हम हैं तो हैं। और इसके चक्कर में क्या हुआ, जब 1998 में जब इंडिया ने धमकी भरे शब्दों में कहा कि हाँ वी आर अब now we are nuclear weapon states and what to do you decide it, तो फिर क्या हुआ, जापान ने प्रतिबंध लगा दिया इंडिया पे 1998 में, यूएसए ने लगा दी इकोनॉमिक सैंक्शंस। आप लोग जिनको सोच रहे हो जापान बड़े मदद दे रहा है, यूनाइटेड स्टेट बहुत, अमेरिका हमारी बहुत मदद करता है, ये सब हरामी टाइप के लोग थे पुराने ज़माने में। आज इंडिया पावरफुल है तब ये इंडिया का साथ दे रहे हैं। कितना पावरफुल के ही सब सहायक होते हैं, शक्ति में सब सहारे देते हैं, कमजोरी में कोई नहीं। तो यही भी उसी के उदाहरण है, इनसे सीखते रहो आप भी, ठीक है। वर्तमान में कितने देश हैं न्यूक्लियर वेपन स्टेट? आठ हैं, ठीक, जिनमें से पांच तो NPT ट्रीटी के तहत पावर फाइव हैं। NPT ट्रीटी क्या है हम जस्ट देखने वाले हैं, और तीन और हैं जो NPT ट्रीटी के बाहर हैं, यानी NPT संधि के बाहर हैं, जिनमें से एक इंडिया है, दूसरा है पाकिस्तान, तीसरा है इजराइल, ठीक है, ये आठ हैं। अब NPT ट्रीटी क्या है, ये एक बार यूपीएससी में पूछी गई थी कि NPT ट्रीटी के अनुसार कौन कौन से न्यूक्लियर पावर स्टेट हैं। इंडिया NPT पर का मेंबर नहीं है, न ही पाकिस्तान है, न ही इजराइल है, ये तीनों के तीनों देश NPT ट्रीटी से बाहर हैं। अब ये NPT ट्रीटी क्या है हम लोग थोड़े पहले सरल शब्दों में समझते हैं, शब्दों को इन इसकी भाषा को छोड़ के। एक्चुअल में NPT क्या था कि जब 1945 में जब जापान, जापान पर बम गिराए गए थे हिरोशिमा और नागासाकी पर, तो पूरी दुनिया का दिल दहल गया था कि आखिर इस परमाणु हथियारों की विनाशकता को रोका कैसे जाए। तो पूरी दुनिया इस पर विचार कर रही थी, पूरी की पूरी दुनिया। इसलिए क्या हुआ था, हुआ क्या कि इसके लिए you United Nations General Assembly में, यानी अंगा में, यानी जो महासभा होती है यूनाइटेड नेशंस की, संयुक्त राष्ट्र महासभा, उसमें बड़ी चर्चा होने लगी। अब चर्चा होने लगी तो लोगों का, लोग सोचने लगे कुछ ना कुछ तो किया जाना चाहिए, अगर कुछ नहीं किया गया तब तो इन परमाणु हथियारों की विनाशकता को रोकना बड़ा मुश्किल है, जिसको भी गुस्सा आएगा वही उठा के पटक देगा और पूरे दुनिया का विनाश हो जाना है। और ख़ास बात यह भी है कि 1945 में अमेरिका ने क्या किया था, एटम बम से हमले किए थे, जबकि उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ बावन में अमेरिका ने हाइड्रोजन बम भी बना लिया था, है ना। हम लोग अभी क्या देखे थे, न्यूक्लियर बम के दो टाइप होते हैं, न्यूक्लियर बम यानी नाभिकीय बम दो टाइप की होती हैं, एटम बम और हाइड्रोजन बम। तो हाइड्रोजन बम तो कम घातक होता है, फिर भी घातक बहुत होता है लेकिन कम होता है, लेकिन हाइड्रोजन बम तो ऐसी तैसी कर देगा। और उन्नीस सौ बावन अमेरिका ने वही बना लिया था। और अमेरिका में और उस समय के सम, पूर्व सोवियत जो संघ था, सोवियत संघ था, वो सोवियत यूनियन, इन दोनों में कोल्ड वार युद्ध हो गया था, कोल्ड वार हो गया था, यानी कि शीत युद्ध स्टार्ट हो गया था। तो कोई भरोसा नहीं है कौन किस पर कब टपका दे, तो पूरी खुद तो खुद मरेंगे, पूरी दुनिया को भी ले मारेंगे। इसीलिए इनको कहते हैं वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन।
W M D, weapons of mass destruction, W M D बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है weapons of mass destruction, destruction का। हम कभी इंडिया की जब न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन डिस्कस करेंगे, भारत की नाभिकीय नीति, तब हम जरूर इसको चर्चा करेंगे, वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन या फिर डिसआर्मामेंट जब टॉपिक होगा तब बताएंगे इसको जब निश्चित ही। तो आप इस टॉपिक को उस समय वहाँ ऐड कर सकते हो। इससे क्या हुआ कि जब पूरे देशों में जब खलगल खलबली मच गई तो उन्नीस सौ तिरपन में यूएनजीए की बैठक हो रही थी और उस बैठक में अमेरिका के राष्ट्रपति थे जिनका नाम था आइजनहोवर। आइजनहोवर ने एक अपना लेक्चर डिलीवर किया यूएनजीए में परमाणु से संबंधित, और उन्होंने कहा था कि हमारे अब हम कुछ नहीं करेंगे साहब। उनके लेक्चर का टाइटल ही था एटम्स फॉर पीस, यानी अब शांति के लिए परमाणु। पहले इन लोगों ने बेवकूफ़ों ने युद्ध के लिए परमाणु बनाया था, अब कह रहे हैं अब परमाणु बम बना दिए थे, अब कह रहे हैं शांति के लिए परमाणु। क्योंकि अब अमेरिका को भी डर लगने लगा, क्योंकि रसिया भी उस समय पीछे नहीं था। क्योंकि आज जिन हम पी फाइव की बात करते हैं, जिन जिन पी फाइव की, उन पी फाइव ने नाइनटीन सिक्सटी सेवन से पहले ही परमाणु बम बना लिए थे अपने अपने यहाँ, एटम बम बना लिए थे अपने अपने यहाँ नाइनटीन सिक्सटी सेवन से पहले। इसका मतलब है कि रूस के पास, फ्रांस के पास, चीन के पास और ब्रिटेन के पास, यानी यूके के पास नाइनटीन सिक्सटी सेवन से पहले ही परमाणु बम आ चुके थे। ठीक है, तो इसलिए अब अमेरिका को जब डर डर लगने लगा अन्य देशों से कि इन्होंने भी बना लिए, तब फिर ये दुहाई देने लगे कि एटम्स फॉर पीस, शांति के लिए परमाणु, शांति के लिए परमाणु। और इसीलिए इस अमेरिका के राष्ट्रपति ने, उस समय जो राष्ट्रपति थे उनका नाम था आइजनहोवर। इन आइजनहोवर ने ये लेक्चर डिलीवर किया यूएनजीए में। तब क्या हुआ, तब फिर देश यूएन के लोगों ने सोचा कि चलो भाई अब तो एक, एक एजेंसी ऐसी बना लेते हैं हम लोग, जिससे क्या हो, जिससे ऐसा हो जाए कि ये सब संकट ही ना हो और वो सब इन परमाणु से संबंधित सारी चीज़ों की वो देखभाल करती रहे। तो उन्होंने क्या किया, इन्होंने एक आई ए ई ए बना लिया। इसका मतलब है international atomic energy agency, I A E A बना लिया। इससे क्या हुआ, इसका जो, जो संविधान था आई ए ई ए का, इसको तेईस अक्टूबर उन्नीस सौ छप्पन को अप्रूव किया गया था। फिर बाद में उनतीस जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन को ये लागू हो गई। इसका मतलब है कि उनतीस जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन को आई ए ई ए स्थापित हो गई। ठीक है, यानी आई ए ई ए की स्थापना कब हुई, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी की स्थापना कब हुई थी, उनतीस जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन को। और देखो आप ये सोच के देखो कि इसमें कई देश शामिल थे, you UN के बहुत सारे देश शामिल थे इस, आ, इस एजेंसी के तहत साइन करने के लिए, इसके मेंबर बनने के लिए। लेकिन अमेरिका ने फिर भी लास्ट वाले दिन उनतीस जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन को ही साइन किए थे, और उसने जब साइन किए तभी लागू हो पाई है, क्योंकि उसके पास परमाणु बम थे उस समय, वेपन्स थे। लेकिन बोल रहा था एटम्स फॉर पीस, लेकिन पता चला उसने साइन भी सबसे लास्ट में किए। मतलब बहुत धोखे धोखेबाज है, इसे बच के रहना है हम लोगों को ना, इसकी बातों में नहीं आना है। अब इस आई ए ई ओ को क्या कहते हैं? इस आई ए ई ए का जो निकनेम है या उपनाम है इसे बोलते हैं एटम्स फॉर पीस ऑर्गेनाइजेशन, यानी शांति के लिए परमाणु संगठन, शुद्ध हिंदी बोलें तो। और ये यूएन के अंतर्गत काम करती है, यानी यूनाइटेड नेशंस की ही अंतर्गत काम करती है। कौन? I A E A, international atomic energy agency, UN के अंतर्गत काम करती है, लेकिन ऑटोनॉमस है, स्पेशलाइज्ड एजेंसी नहीं है, बल्कि ऑटोनॉमस है, स्वायत्त संस्था है, लेकिन यूएन के अंतर्गत है, वो अलग बात है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? आपके लिए वनडे में एग्जाम जो सवाल पूछा जाता है, एमपीपीएससी विशेषकर फेमस है, वियना में है, ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में हेडक्वार्टर। काम क्या है इसका? तो काम वाम हम लोग बाद में देखेंगे, पहले इस तरह समझ लेते हैं कि ये जो काम करता है आई ए ई ए, ये सोचता है कि ऐसा ना हो भाई कहीं भी परमाणु जो ऊर्जा है या परमाणु जो ईंधन है उसका उपयोग नागरिक शांति के लिए हो, ऊर्जा के लिए हो, ना कि युद्ध के लिए हो, ना कि अशांति के लिए हो, ना कि लोग आपसी दुश्मनी के लिए इसका इस्तेमाल करें। इसलिए बस यही देखभाल करता है और कई लोगों के साथ, मेंबर स्टेट्स के साथ, ऑर्गेनाइजेशंस के साथ ये आई ए ई ए मिल के काम करता है, जिससे कि शांतिपूर्ण तरीके से नाभिकीय तकनीक का, न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का यूज किया जा सके। ठीक है, तब उन्नीस सौ सत्तावन के में क्या हुआ? उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ ये कि इन लोगों ने, पूरे दुनिया ने यूएन के बैनर तले, यानी यूनाइटेड नेशंस के बैनर तले इन लोगों ने एक एजेंसी बना ली, कौन सी? आई ए ई ए, यानी इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी बना ली। लेकिन अब इस एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का काम क्या था? काम तो ये था कि परमाणु ऊर्जा, जो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है, जो नाभिकीय तकनीक है, उसका उपयोग सिर्फ नागरिक उद्देश्यों के लिए किया जाए, ना कि सैन्य उद्देश्यों के लिए। आई ए ई स्थापित हो गया, इसका उद्देश्य था कि नाभिकीय तकनीक का उपयोग नागरिक उद्देश्यों की पूर्ति के लिए हो, ना कि सैन्य उद्देश्यों की पूर्ति के लिए। लेकिन हुआ क्या? हुआ ये कि जो पी फाइव अपने आप को कहते थे, ये स्वयं परमाणु हथियारों की दौड़ में लग गए। ये यही पांच लोग न्यूक्लियर वेपन्स की दौड़ में लग गए। अब आई ए ई ए को और चिंता होने लगी कि कहाँ का हमको बनाया क्यों फिर, हमको हमारा जन्म ही नहीं करते ये लोग, हमारी आंखों के सामने ही परमाणु हथियारों को बढ़ावा दे रहे हैं। फिर इन पांच देशों पर जोर डाला गया, जो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के जो मेंबर हैं, जो परमानेंट मेंबर हैं, उन्हीं को पी फाइव कहते हैं, उन पर जोर डाला गया, उन पर जोर डाला गया, उनसे कहा कि तुम एक संधि करो जिससे कि हम समझ पाएँ कि हाँ तुम इनका इस्तेमाल युद्ध में नहीं करोगे, संधि करो एक। इसलिए क्या हुआ, फिर एक संधि निकल के आई जिसका नाम है treaty on the non proliferation of nuclear weapons. इसको शॉर्ट में बोलते हैं NPT, या बोल सकते हैं non proliferation, non proliferation Nuclear of nuclear weapons treaty NPT ठीक है। इस NPT को उन्नीस उन्नीस सौ सड़सठ तक क्या हुआ था, उन्नीस सौ सड़सठ तक इस पर सहमति बन गई थी। फिर उन्नीस सौ अड़सठ में इसको पूरी दुनिया के सामने जो भी इसके मेंबर बनना चाहते हैं इस ट्रीटी के, क्या उद्देश्य हम जो जस्ट डिस्कस करने वाले हैं, इसको दुनिया के सामने इस ट्रीटी को रखा गया NPT को। उन्नीस सौ अड़सठ में इसको साइन करने के लिए रखा गया, जो उन्नीस सौ सत्तर में लागू हुई। इस NPT में क्या कहा गया था, इस NPT में यह कहा गया था कि जो जो देश उन्नीस सौ सड़सठ तक परमाणु हथियार डेवलप कर चुका है, बस वही उन्हीं के पास परमाणु हथियार रहेंगे, और जो उन्नीस सौ सड़सठ के बाद परमाणु हथियार नहीं डेवलप कर पाया है और वो NPT का मेंबर बनना चाहता है तो वो परमाणु हथियार नहीं रखेगा। कहने का मतलब ये है कि ये NPT एक तरीके से डिस्क्रिमिनेटरी हो गई, भेदभावकारी हो गई, क्योंकि इसने क्या, इस NPT में प्रावधान क्या किया, प्रावधान ये किया कि उन्नीस सौ सड़सठ से पहले जिन लोगों के पास, जिन देशों के पास परमाणु हथियार थे उनके पास तो रहेंगे, लेकिन जिनके पास नहीं है उनके पास बिल्कुल ही नहीं रहेंगे, रहेंगे ही नहीं। या फिर जो जिनके पास थोड़े बहुत हैं भी या डेवलप भी कर लिए हैं तो वो अपने हथियार नष्ट कर देंगे। और इन्होंने जो पी फाइव थे उन्होंने भी कहा कि हम अपने हथियार नष्ट कर देंगे, लेकिन आज भी उन लोगों के पास परमाणु हथियार हैं कि वो अभी हमने देखा ना, आठ स्टेट्स हैं, आठ नेशन स्टेट्स हैं, आठ ऐसे राज्य राष्ट्र हैं जिनके पास अभी भी परमाणु हथियार हैं, तो कहाँ नष्ट किए? तो यानी कुल मिलाकर के इस NPT का उद्देश्य था कि परमाणु के जो प्रोलिफरेशन है न्यूक्लियर वेपन्स का, नाभिकीय हथियारों का प्रोलिफरेशन मतलब प्रचुरोद्भवन यानी विस्तार, उनको रोका जा सके। लेकिन ये ट्रीटी अपने उद्देश्य में सफल होती नहीं दिख रही है। एक ट्रीटी पर साइन करना स्टार्ट हुआ उन्नीस सौ अड़सठ में, उन्नीस सौ सत्तर में ये लागू हो गई और ग्यारह मई उन्नीस सौ पचानवे को इसे अनंत काल तक के लिए विस्तारित कर दिया, यानी कि ये ट्रीटी ये बनी ही रहेगी जब तक के सभी ट्रीटी के सब के सब मेंबर इसको समाप्त करने की घोषणा न करें, और कोई भी समाप्त करने की घोषणा नहीं करेगा, नहीं तो क्योंकि अभी तो इन पांच देशों के पास ही परमाणु हथियार हैं, फिर सबके सब विकसित करने लग जाएंगे, तो लोग इकोनॉमी और लोगों की खुशी को छोड़ करके लोग हथियार बनाने में लग जाएंगे, क्योंकि सब लोग अपने आप को पावरफुल बनाना चाहते हैं। वर्तमान में लगभग एक सौ इक्यानवे देशों ने इसको ज्वाइन करके रखा है, ज्वाइन करके रखा है। जिन देशों ने नहीं करके रखा है उनमें है एक इजराइल, एक पाकिस्तान, एक अपना इंडिया। इंडिया कहता है कि भाई मैं ज्वाइन क्यों करूं, क्यों? क्योंकि ये भेदभावकारी है। भाई तुम ये कहते हो कि उन्नीस सौ सड़सठ से पहले जिन देशों ने परमाणु हथियार विकसित कर लिए हैं वही रखेंगे, ऐसा क्यों है भाई? क्यों उन्नीस सौ सड़सठ की महान वर्ष है क्या? तो तुम, तुम तो अपनी सहूलियत के लिए कर रहे हो ना, क्योंकि तुम लोगों ने कर लिया है, तो तुम दूसरे देशों पर दबदबा बनाओगे। तुम भी खत्म कर दो परमाणु हथियार बिल्कुल। पी फाइव से इंडिया बोलता है कि तुम खत्म करो, हम खुद कर देंगे, हम ज्वाइन कर लेंगे, हम ऐसे ज्वाइन नहीं करेंगे। तुम सोचोगे तो हम ज्वाइन कर लें तो हम नहीं करेंगे, ठीक है। और इंडिया जब NPT का मेंबर नहीं है इंडिया NPT का मेंबर नहीं है क्योंकि इंडिया ने साइन नहीं किया। इंडिया कहता है कि तुम भी खत्म करो, हम तब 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 करेंगे। अब बाकी के देशों ने ऐसा प्रतिरोध नहीं जताया, इंडिया जताता है क्योंकि इंडिया भी अपने आप में सुपर पावर तो मान, मतलब ठीक ठाक पावर है, सुपर पावर ग्रेट पावर अभी नहीं कह सकते, लेकिन दबदबा है इंडिया का, इसलिए इंडिया इस पर साइन नहीं कर रहा है। इसका मतलब है कि इंडिया इसका मेंबर नहीं है। तो इस ट्रीटी का निष्कर्ष क्या निकल के आया? ये ट्रीटी सिर्फ पाँच देशों को ही क्या कहती है, पाँच देशों को ही न्यूक्लियर वेपन स्टेट घोषित करती है। वो कौन है? वो पी फाइव है। और इंडिया, चाइना और सॉरी इंडिया, पाकिस्तान और इसराइल, ये इस NPT के मेंबर ही नहीं है। तो ये NPT ट्रीटी के तहत न्यूक्लियर वेपन स्टेट नहीं है, लेकिन ये इन्होंने अपने आप घोषणा कर रखी है कि हाँ हमारे पास परमाणु हथियार हैं, तुमको जो करना है सो कर लो। ठीक है, इसका मतलब है कि इंडिया इंडिया ने इसको ज्वाइन नहीं किया हुआ है। तो ये हमने देखा NPT ट्रीटी, उसके बाद देखा था आईएई, और हमने ये भी देखा कि भारत में इस न्यूक्लियर वेपन्स की एक्सेप्टेंस को लेकर के क्या रहा था। शुरुआत में लोगों ने मना किया, गांधी ने तो यही कह दिया कि इट इज़ मोरली अनएक्सेप्टेबल, लेकिन जब चाइना ने युद्ध किया, बांग्लादेश का लिबरेशन बाहर हुआ, और जब फिर 1980 में पाकिस्तान से खबर आई, तब फिर भारत को लगा कि नहीं नहीं हमको भी कुछ ना कुछ कर लेना चाहिए। ठीक है, इसलिए इंडिया ने अपने परमाणु परीक्षण किए थे। ठीक, जैसे हम लोग अब इस फिगर के माध्यम समझने का प्रयास करें, और जैसे राजस्थान, जब राजस्थान के पोखरण रेंज में, जो पोखरण रेंज इंडियन आर्मी की रेंज है, और जो पोखरण साइट है वो आज भी इंडियन आर्मी के कंट्रोल में है, इंडियन आर्मी की ही साइट है वो, जैसलमेर डिस्ट्रिक्ट में, राजस्थान के में। ठीक है, तो इंडिया ने अपना पहला जो पोखरण परीक्षण किया था वो अठारह मई उन्नीस सौ चौहत्तर को किया। तो उस समय इसके जो हेड थे एक्चुअल में, उस doctor P K Iyengar, doctor P K Iyengar ने इस बॉम्ब को डिजाइन किया था। और जो डॉक्टर राजा रामन्ना थे, वो राजा रामन्ना उस समय इस परमाणु बम परीक्षण के प्रोजेक्ट के हेड थे। ठीक है, और लगभग चौदह सौ किलोग्राम के जो वो था गुल बॉम्ब था, वो वहाँ था, उस समय परीक्षण किया गया था। तो ये था इंडिया का पहला परमाणु परीक्षण। अब देखते हैं और क्या है। ठीक है, ये दूसरा है। दूसरे में क्या था? दूसरे में दो व्यक्ति मैंने बताए थे, एक अब्दुल कलाम थे, एक आर चिदम्बरम जी थे। ये दोनों प्रोजेक्ट हेड थे, एक बहुत बड़े कोऑर्डिनेटर थे। इन लोगों ने किया था परमाणु परीक्षण, करवाया था परमाणु परीक्षण। उस समय प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी थे। ठीक, अब हम इसको डिटेल में देखते हैं थोड़ा सा और कि पोखरण के बारे में जानकारी लेते हैं। पोखरण के बारे में है जानकारी, ये सेकंड पोखरण के बारे में है। हम लोगों ने एक चीज़ और देखी थी, क्या शुरुआत में देखा था कि जब अमेरिका ने जो पहला बॉम्ब गिराया था, अमेरिका ने जब पहला बॉम्ब गिराया था जापान पर, उसका नाम क्या था? उसका नाम था लिटिल बॉय। ठीक है, दूसरे का था फैटमैन, और एक और पाकिस्तान ने भी एक टेस्ट किया था उन्नीस सौ अठानवे में, पाकिस्तान ने भी एक टेस्ट किया था। ठीक है, फिर अमेरिका ने जो हाइड्रोजन बम का परीक्षण किया था उन्नीस सौ बावन में, उस बम के परीक्षण का नाम था आईवी माइक। ये बात ध्यान रखें, उन्नीस सौ बावन का हाइड्रोजन बम का टेस्ट था, ठीक है। और इंडिया ने उन्नीस सौ अठानवे में पाँच परीक्षण किए थे। पाँच में से क्या थे, पाँच में से क्या थे? पाँच में से पहला जो परीक्षण था वो फ्यूजन था, चार परीक्षण फिजन पर थे। जो पहला परीक्षण, पहले दिन एक फ्यूजन हुआ था, दो फिजन कराए थे, यानी पहले दिन तीन परीक्षण हुए थे, ठीक है। अब एक बात और समझने वाली है, यहाँ कुछ डेफिनेशंस हैं तो वो आप डेफिनेशंस ज़रूर समझें। वो डेफिनेशंस क्या हैं कि जो फिजन डिवाइस होती है वो फिजन डिवाइस वन स्टेज की होती है, यानी जो विखंडन वाली होती है। उसमें क्या होता है कि एक अनकंट्रोल्ड न्यूक्लियर न्यूट्रॉन की चैन रिएक्शन चला देते हैं, अनियंत्रित नाभिकीय अभिसंकलन, नाभिकीय अभिक्रिया चला देते हैं अनियंत्रित। तो लगातार लगातार उसके जो एटम के जो, जो मैटर होता है, प्लूटोनियम या यूरेनियम, इस जो नाभिकीय ईंधन होते हैं, इनका एटम अपने आप टूटने लगता है, अनकंट्रोल्ड से, कंट्रोल नहीं होता। जहाँ जैसे न्यूक्लियर एनर्जी पैदा होती है ना, मतलब जो नाभिकीय जो बिजली घर होते हैं, वहाँ कंट्रोल्ड चैन रिएक्शन होती है, नियंत्रित अभिक्रिया होती है। जबकि बम अगर वही अनकंट्रोल्ड हो जाए तो वो बम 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 की तरह काम करेगा, ठीक है। तो जो फिजन डिवाइस होती है उसमें क्या होता है, या तो यूरेनियम 235 या प्लूटोनियम 233 का ईंधन के रूप में उपयोग किया जाता है, और इसमें न्यूट्रॉन्स की नाभिकीय एटम को तोड़ते समय एक अनियंत्रित अभिक्रिया होती है फिजन में, नाभिकीय विखंडन में। जबकि नाभिकीय संलयन में बहुत मुश्किल काम है। नाभिकीय जो विखंडन वाले बम होते हैं यानी फिजन वाले, वो एक स्टेज के होते हैं, एक ही स्टेज में कंप्लीट हो जाते हैं, यानी उनको तो बस फाड़ फाड़ना है, बटन दबानी फट जाएँगे। जबकि नाभिकीय संलयन के बम जो होते हैं वो दो स्टेज के होते हैं, स्टेज फर्स्ट और स्टेज सेकंड। ऐसा इसलिए क्योंकि नाभिकीय संलयन कराने के लिए पृथ्वी पर तापमान नहीं है। नाभिकीय संलयन कराने के लिए ज़रूरी है कि आपके पास तापमान ten to the power eight degree Celsius हो, यानी ten to the power eight degree Celsius आपके पास तापमान हो, तब जाकर के नाभिकीय संलयन हो पाएगा, न्यूक्लियर फ्यूजन हो पाएगा। तो पहले क्या करते हैं, नाभ इस नाभिकीय संलयन वाली बॉम्ब में या हाइड्रोजन बॉम्ब में हम पहले क्या करते हैं, पहले करते हैं कि उसमें विखंडन कराया जाए, क्योंकि जब बम, जब एटम बम टूटती है तो कम से कम, यानी जब फटती है तो तापमान इतना क्रिएट करती है, ten to the power eight degree Celsius तापमान क्रिएट कर देती है। तो जब इतना तापमान पहले विखंडन से क्रिएट कर लिया जाता है, तब फिर हाइड्रोजन बम का दूसरा स्टेज स्टार्ट होता है, तब फिर वास्तव में काम करती है। क्योंकि इसीलिए हाइड्रोजन बम दो स्टेज में काम करती है, क्योंकि पहले तो उसे एनर्जी देने के लिए ten to the power eight degree Celsius तापमान प्राप्त करने के लिए आपको फिजन कराना पड़ेगा, तब फिर जाकर के बाद में जब इतना टेम्परेचर मिल जाता है तब फ्यूजन होता है, ठीक है। तो इस हाइड्रोजन बम को हम लोग थर्मोन्यूक्लियर डिवाइस भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि पहले टेम्परेचर क्रिएट करना पड़ता है और तब जाकर के डिवाइस काम करती है, ठीक है। और जो एक, एक और डिवाइस होती है बूस्टेड फिजन डिवाइस, इसमें क्या होता है कि पहले एक बूस्टेड फिजन डिवाइस में क्या होता है, कि पहले एक फ्यूजन कराया जाता है छोटा सा, यानी तीन तरह की डिवाइस हम लोग देख रहे हैं। एक है फिजन डिवाइस यानी नाभिकीय, यानी फिजन डिवाइस मतलब कुल मिलाकर के एटम बॉम्ब ही है। दूसरी है थर्मोन्यूक्लियर डिवाइस, ये एक तरीके से हाइड्रोजन बॉम्ब ही है। तीसरी है बूस्टेड फिजन डिवाइस, तो इसमें ये भी एटम बॉम्ब है लेकिन इसमें दो स्टेज हो जाती हैं। वैसे एटम बॉम्ब में सिंपल में जो सिंपल फिजन डिवाइस है उसमें एक ही स्टेज होती है, लेकिन बूस्टेड फिजन डिवाइस है तो ये भी एटम बॉम्ब है होने को, तो ये भी एटम बॉम्ब है, ये भी एटम बॉम्ब है, लेकिन इस एटम बॉम्ब में दो स्टेज होते हैं, होती हैं। क्यों? कि उसका नाम ही बूस्टेड इसलिए पड़ा है क्योंकि उसमें थोड़ा सा पहले फ्यूजन करा दिया जाता है, थोड़ा सा, पता नहीं कहाँ से करा लेते हैं ये लोग, अब इनके पास इतनी टेक्नोलॉजी होगी। फिर उसके बाद क्या होता है, फिर उसके बाद इसमें फिजन स्टार्ट होता है, ठीक है। तो एक अंतर और समझें कि जो फिजन डिवाइस लिखा हुआ है और बूस्टर फिजन डिवाइस है, ये दोनों के दोनों हैं तो एटम बॉम्ब ही, लेकिन फिजन डिवाइस सिर्फ एक स्टेज की है, जबकि बूस्टेड बूस्टेड फिजन डिवाइस दो स्टेज में काम करती है। फिजन डिवाइस की पहली स्टेज क्या है, टोटली फिजन ही है, विखंडन ही है, जबकि बूस्टन फिजन डिवाइस की पहली स्टेज फ्यूजन है, जबकि दूसरी स्टेज फिजन है, ठीक है, यानी दोनों हैं एटम बॉम्ब ही। जबकि जो थर्मोन्यूक्लियर डिवाइस है, ये थर्मोन्यूक्लियर डिवाइस हाइड्रोजन बॉम्ब है, इसमें दो स्टेज होती हैं, हर हाइड्रोजन बॉम्ब में दो ही स्टेज होंगी, जिसमें पहले उनको फिजन कराना पड़ेगा, विखंडन से गर्मी प्राप्त करेंगे तापमान, तब फिर फ्यूजन स्टार्ट होगा, ठीक है। और हमने अभी क्या देखा था, हमने देखा था कि एडवर्ड टेलर को हाइड्रोजन बॉम्ब का जनक माना जाता है, जबकि एटम बॉम्ब का जनक रॉबर्ट ओपेनहाइमर को माना जाता है, जबकि न्यूक्लियर केमिस्ट्री का जनक ओटो हॉन और स्ट्रासमैन को माना जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ें हम लोगों ने देखी। अब हम देखते हैं कि इंडिया में न्यूक्लियर बटन को कंट्रोल कौन करता है। न्यूक्लियर बटन यानी परमाणु, जब भी मोदी कहीं जाता है तो हर समय उसके कुर्ते की जेब में न्यूक्लियर बटन रखी रहती है, यानी कोई पता नहीं इंडिया पे कब अटैक हो जाए। तो अटैक कं, उसको कंट्रोल करने के लिए क्या हुआ था, एक काउंसिल बनाई थी, ठीक है। इस काउंसिल को बोलते हैं command sorry nuclear command authority. क्या बोलते हैं? Nuclear command authority. इस न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी के दो सेक्शन होते हैं, यानी इंडिया के, इंडिया में जो न्यूक्लियर बटन रहती है वो किसके हाथ में रहती है? इस न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी के हाथ में रहती है, ठीक है। किसके हाथ में? न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी के हाथ में रहती है न्यूक्लियर बटन इंडिया में। इस न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी के दो हिस्से होते हैं, एक होती है पॉलिटिकल काउंसिल और दूसरी होती है एग्जीक्यूटिव काउंसिल। एक होती है पॉलिटिकल काउंसिल और एक होती है एग्जीक्यूटिव काउंसिल, जैसे हम लोग यहाँ देख सकते हैं, एक पॉलिटिकल काउंसिल है, दूसरी एग्जीक्यूटिव काउंसिल है। यानी न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी के दो पार्ट, एक पॉलिटिकल एक एग्जीक्यूटिव। और जो पॉलिटिकल का जो हेड होता है वो चेयर, चेयरपर्सन जो होता है वो पीएम होता है, और जो पीएम होता है उसी के पास फाइनल न्यूक्लियर बटन होती है, वही कह सकता है कि हाँ परमाणु हथियारों का अब यूज करो। जबकि जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल होती है यानी कार्यकारी जो परिषद होती है, इस कार्यकारी परिषद का हेड होता है, इसका जो हेड होता है वो होता है नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर यानी राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार। इसके साथ कुछ अन्य मेंबर भी इसमें होते हैं, लेकिन हेड ये एनएसए के द्वारा की जाती है। जो पॉलिटिकल काउंसिल जब तक हुक्म नहीं दे देगी तब तक ये एग्जीक्यूट नहीं करेगी। यानी पॉलिटिकल काउंसिल जो है एक्चुअल में हेड यही है, क्योंकि ऑर्डर यही देता है, लेकिन काम करता कौन है एक्चुअल में, एग्जीक्यूटिव काउंसिल करेगी, क्योंकि उसका नाम ही एग्जीक्यूटिव है। और ये दोनों ही किसके पार्ट हैं, एनसीए के। एनसीए की upper body political council political council कहलाती है, दूसरी बॉडी एग्जीक्यूटिव काउंसिल कहलाती है। इसका पॉलिटिकल काउंसिल का हेड पीएम है, जबकि एग्जीक्यूटिव काउंसिल का हेड एनएसए होता है। ऑर्डर देती है पॉलिटिकल काउंसिल, उसे लागू करती है एग्जीक्यूटिव काउंसिल, ठीक है। और एक बात और क्या कि इसी समय दो ये जो न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी हुई थी 2003 में हुई थी, क्योंकि 2003 में ही इंडिया की न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन जारी की गई थी, इंडिया की नाभिकीय नीति जारी की गई थी, नाभिकों नाभिक से संबंधित, न्यूक्लियर हथियारों से संबंधित एक नीति जारी की गई थी, इसलिए उसे न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन बोलते हैं। डॉक्ट्रिन माने सिद्धांत या फिर नीति, न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन ये 2003 में जारी की गई थी। और इसी नीति के तहत यह बताया गया था कि इंडिया अब एक न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी बनाएगा। उसके साथ साथ क्या था, इंडिया ने एक स्ट्रेटजिक फोर्स कमांड भी बनाया था। स्ट्रेटजिक फोर्स कमांड, इसका जो मुख्यालय है वो अंडमान में है, ठीक है। स्ट्रेटजिक फोर्स कमांड का मुख्यालय कहाँ है, अंडमान में। ये 2003 में बनाए गए थे दोनों के दोनों। क्यों? क्योंकि न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन इंडिया की 2003 में रिलीज हुई थी, ठीक। और इंडिया की जो डॉक्ट्रिन, डॉक्ट्रिन है जो रिलीज हुई 2003 में, वो नो फर्स्ट यूज पॉलिसी पर काम करती है। यानी कहता है, इंडिया कहता है कि भाई परमाणु बम हम नहीं पहले इस्तेमाल करेंगे, लेकिन बाद में अगर कर दिया तो हम छोड़ेंगे भी नहीं, ठीक। इसीलिए इंडिया के जो नो फर्स्ट यूज के साथ साथ एक और जिस पर काम करती है इंडिया की न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन, वो है मिनिमम डिटरेंस। मिनिमम डिटरेंस आप इस पीडीएफ में देख सकते हैं, सॉरी, मिनिमम डिटरेंस पर काम करती है, यानी न्यूनतम प्रतिरोध। कहने का मतलब है कि इंडिया ने न्यूक्लियर वेपन्स जो बनाए हैं वो इसलिए बनाए हैं क्योंकि इंडिया प्रतिरोध तो कर पाए लोगों को, कम से कम लोग डरें तो सही, ऐसा ना हो कि इंडिया के पास नहीं है तो कोई भी आकर के इंडिया पे बम, बम चला देगा, तो उनको डर तो रहेगा कम से कम, इसलिए उसे मिनिमम डिटरेंस कहा गया है, न्यूनतम प्रतिरोध। हम नहीं चाहते दूसरे को नष्ट कर दें, लेकिन हम इतना चाहते हैं कम से कम हम तो बचा लें अपने को, न्यूनतम प्रतिरोध। इसीलिए यानी इंडिया पहले से फर्स्ट यूज नहीं करेगा, यानी इंडिया अगर कितने भयंकर युद्ध हो जाए इंडिया वेपन्स नहीं गिराएगा न्यूक्लियर वेपन्स, लेकिन अगर उसने गिरा दिया तो फिर इंडिया दूसरे बार में छोड़ेगा नहीं। अब आप ये सोच रहे होंगे, आप क्या सोच रहे होंगे, आप सोच रहे होंगे एक बार में उसने गिरा दिए बहुत सारे बम इंडिया के ऊपर, तो फिर इंडिया बच जाएगा क्या न्यूक्लियर बम चलाने के लिए दोबारा? तो हाँ बिल्कुल बच जाएगा। इसको कहते हैं सेकंड स्ट्राइक कैपेबिलिटी।
सेकंड स्ट्राइक कैपेबिलिटी का मतलब होता है एक ऐसी कैपेबिलिटी कि यदि किसी देश ने आपके ऊपर हमला कर दिया है तो आपके पास उतनी क्षमता है कि नहीं आप उसे दोबारा जवाब दे पाओ। ठीक है, तो इसीलिए इंडिया ने क्या किया है, इंडिया ने अपनी आर्मी में भी, नेवी में भी, एयरफोर्स में भी तीनों सेनाओं को न्यूक्लियर वेपन से लैस करके रखा हुआ है। किसके लिए? इससे कि सेकंड स्ट्राइक कैपेबिलिटी क्षमता हासिल की जा सके। क्योंकि कोई भी देश होगा, या तो एयरफोर्स को उड़ाएगा, या आर्मी को उड़ाएगा, या नेवी को उड़ाएगा, दो को उड़ा देगा एक साथ, हमारे देश की दो सेनाओं के हथियारों को नष्ट कर देगा, लेकिन तीसरे को नहीं कर पाएगा। यानी इंडिया ने सेकंड स्ट्राइक कैपेबिलिटी हासिल कर रखी है। क्यों? क्योंकि इंडिया के तीनों सेनाओं के पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं, और इसी को कहते हैं, जब तीनों सेनाओं के पास न्यूक्लियर वेपन्स अवेलेबल होते हैं तो उसको कहते हैं उस देश का न्यूक्लियर ट्रायड। यानी इंडिया के पास नाभिकीय त्रिक उपलब्ध है, और जिस देश के पास नाभिकीय त्रिक उपलब्ध होता है, न्यूक्लियर ट्रायड उपलब्ध होता है, उसके पास सेकंड स्ट्राइक कैपेबिलिटी होती है। इसका मतलब है कि वो उसके तुम कितना भी उस देश को नष्ट करने की कोशिश कर लो, लेकिन वो तुम्हारे ऊपर सेकंड स्ट्राइक यानी दोबारा अटैक तो कर ही देगा, वो तुमको भी नहीं छोड़ेगा। ठीक है, तो ये तो था सेकंड स्ट्राइक कैपेबिलिटी का कॉन्सेप्ट। और कुल मिलाकर के आज हमने इसके बारे में बहुत कुछ समझा, बहुत कुछ जाना। क्या देखा एक बार फिर समझ लेते हैं। हम लोगों ने नेशनल टेक्नोलॉजी डे समझा, हम लोगों ने NPT समझी, हम लोगों ने IAEA समझा, हम लोगों ने अपने पोखरण टेस्ट समझे, हम लोगों ने समझा कि न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी क्या है। इसके साथ ही हम लोगों ने फिजन और फ्यूजन के बारे में भी समझा, और भी हमने बहुत सारी चीज़ें जानने की कोशिश की। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।